नमस्कार, welcome, स्वागत, जय हिंद। मैं हूं raunak, देख रहे हैं आप Asia Cup स्पेशल रणतंत्र। जी हाँ, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी को हमने थोड़ा सा आराम करने भेजा है क्योंकि Asia Cup ने इस वक्त स्पॉटलाइट हासिल कर रखी है। कहने को तो अभी ये टूर्नामेंट सात महीने दूर है, लेकिन बहरीन में हुई एक मीटिंग ने इस मुद्दे को गर्मा गर्म कर दिया है। मुद्दा क्या है आप जानते ही हैं। इस साल Asia Cup की मेजबानी Pakistan के पास है। India ने ऑलरेडी नवंबर में यह बोल दिया था कि Asia Cup को शिफ्ट करना होगा क्योंकि हमारी टीम Pakistan नहीं जाएगी। उस वक्त पीसीबी के चेयरमैन रमीज राजा थे। अब नजम सेठी ने इस मीटिंग को अटेंड किया। क्या हाईलाइट है इस मीटिंग की? क्या अब India Pakistan जाएगी? अगर India नहीं गई तो क्या Pakistan India आएगी? इसी के बारे में आपके भाई ने राजा रेंचो की तरह पूरी तरह पड़ताल करी और ये वीडियो बनाई। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को भी शेयर कर देना और कमेंट करके बताना कि वीडियो आप देख कहां से रहे। फिलहाल इस वीडियो की शुरुआत हम करते हैं और आपको बताते हैं कि क्या हाईलाइट रही बहरीन में हुई उस मीटिंग की। Highlight number one, BCCI secretary Jay Shah ने एक बात पूरी तरह से साफ कर दी कि Team India तो Pakistan नहीं जाएगी। अगर India को इस टूर्नामेंट में खेलना है तो टूर्नामेंट Pakistan से बाहर शिफ्ट होना चाहिए। आपको याद दिला दूं कि Jay Shah BCCI के ही नहीं, एशियन क्रिकेट काउंसिल के भी चेयरमैन है। बहरीन में ये मीटिंग इसलिए रखी गई क्योंकि Jay Shah ने एशियन क्रिकेट काउंसिल को जो इस साल का कैलेंडर जारी किया था उसमें Asia Cup के Pakistan में होने का जिक्र नहीं था। इसके बाद बहरीन में अफगानिस्तान, Pakistan, बांग्लादेश, India और श्रीलंका के बोर्ड मेंबर्स मिले, जहां Jay Shah ने अपने स्टैंड से ना हटते हुए Pakistan वालों को किलसा दिया। लेकिन अभी कोई फैसला फाइनल नहीं हुआ है और सूत्रों के अनुसार एक और मीटिंग मार्च में रखी गई है जहां पर फाइनली होस्ट कंट्री का सिलेक्शन किया जाएगा। एक बीसीसीआई सोर्स ने अखबार को बताया है कि सारे एशियन काउंसिल के मेंबर मिले और बड़े अच्छे से बातें करी, काफी कंस्ट्रक्टिव डिस्कशन हुआ और फाइनल वेन्यू अब मार्च में सेलेक्ट किया जाएगा। लेकिन एक बात तो तय मान लीजिए कि India Pakistan नहीं जाएगी और इस टूर्नामेंट को शिफ्ट करना ही एकमात्र ऑप्शन है, क्योंकि अगर टूर्नामेंट Pakistan में हुआ और वहां पर Virat Kohli, Rohit Sharma और Shubman Gill जैसे खिलाड़ी नहीं खेले तो स्पॉन्सर तो वैसे भी बैकआउट कर जाएंगे, हैं? वहीं अब आप इस पर Pakistan का भी रुख समझ लीजिए। हाईलाइट नंबर दो में, जैसा कि Pakistan क्रिकेट बोर्ड के पूर्व चेयरमैन रमीज राजा ने कहा था कि टूर्नामेंट तो Pakistan में ही होगा, चाहे India आए या ना आए। यही स्टैंड करंट चेयरमैन नजम सेठी का भी है। फिलहाल सूत्रों के मुताबिक उन्होंने यही बोला है कि टूर्नामेंट Pakistan में होगा क्योंकि India के अलावा बाकी सभी टीमें Pakistan आने को राजी हो गई हैं। रमीज राजा के ही स्टैंड को आगे बढ़ाते हुए नजम सेठी ने बोला है कि अगर India ने Pakistan का दौरा नहीं किया Asia Cup के लिए तो Pakistan भी India वर्ल्ड कप खेलने नहीं जाएगी। अब आप इस पर एक तीसरी हाईलाइट भी सुन लो। नजम सेठी चौड़ में तो बोलकर निकल गए, लेकिन सूत्रों के अनुसार ये बात सच है कि अगर India Asia Cup नहीं खेला तो काफी स्पॉन्सर्स बैकआउट कर जाएंगे। ऐसे में अगले महीने आपको ये सुनने को मिल सकता है कि टूर्नामेंट का वेन्यू बदलकर यूएई कर दिया गया है। याद रखिए, सिर्फ वेन्यू बदलेगा, होस्टिंग राइट Pakistan के पास ही रहेंगे। अगर Pakistan इस टूर्नामेंट को यूएई में करा देता है और उससे India वाले पार्टिसिपेट कर लेते हैं तो भी होस्ट होने की वजह से Pakistan वाले मोटा पैसा बनाएंगे। टिकट, ब्रॉडकास्टर, एडवर्टाइजर सबका मुनाफा पीसीबी ही लेकर जाएगा। इसलिए कई एक्सपर्ट्स का ऐसा कहना है कि अगर बात पैसा कमाने की है तो Pakistan वाले India को अपने यहां बुलाने की जिद छोड़ दें और आखिर में Asia Cup यूएई में बड़ी आसानी से हो जाएगा। और अगर India नहीं आया तो Pakistan ने अपने यहां Asia Cup करा भी लिया तो भी वहां पर लॉस होने के चांसेस ज्यादा हैं।
पहली मीटिंग में ही हार मान जाने की वजह से नजम सेठी ने फिलहाल मामला अटका दिया हो, लेकिन अंदरूनी सूत्रों का मानना है कि अगले महीने जब ये मीटिंग दोबारा बैठेगी और पीसीबी वाले नफा नुकसान यानी प्रॉफिट लॉस का बात करेंगे, हिसाब किताब करेंगे, तब वेन्यू अपने आप चेंज हो जाएगा। वेन्यू चेंज होने के आसार इसलिए भी लग रहे हैं क्योंकि कतर ने इस टूर्नामेंट का फाइनल कराने की इच्छा जताई है। अब कतर ने फीफा वर्ल्ड कप कराने के लिए कितने पैसे दे दिए थे आपको पता ही है। इस लिहाज से अगर Pakistan खाली फाइनल कतर को दे देता है तो भी उनका साल भर का बजट निकल जाएगा। यहां पर आपको बता दें कि India ने आखिरी बार Pakistan में 2008 में क्रिकेट खेली थी। मुंबई में हुए हमलों के बाद India दोबारा कभी Pakistan नहीं गई, जबकि Pakistan ने आखिरी बार India में 2016 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शिरकत की थी। श्रीलंकन टीम पर टेररिस्ट अटैक के बाद कई सालों तक Pakistan का किसी भी बड़ी टीम ने दौरा नहीं किया था, लेकिन पिछले एक साल में न्यूजीलैंड, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया जैसी बड़ी टीमें Pakistan का दौरा कर चुकी हैं। यानी श्रीलंकन टीम के अटैक के बाद टेस्ट प्लेइंग देशों में सिर्फ एक India ने ही Pakistan में नहीं खेला है। Pakistan के पास 2023 Asia Cup के बाद 2025 का चैंपियंस ट्रॉफी होस्ट करने का भी राइट है। फिलहाल मामला Asia Cup की छोटी टीमों का है और एशियन क्रिकेट काउंसिल का है, लेकिन 2025 में यह मामला आईसीसी का हो जाएगा। आपके हिसाब से Asia Cup का वेन्यू क्या होना चाहिए? कमेंट बॉक्स भर डालो। हम कल वापस आएंगे आपको बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी की अपडेट देने। वीडियो देखने के लिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करना, Facebook पे देख रहे हो तो पेज को लाइक करना, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे भी राम राम जरूर बोलना। Thank you for watching, see you tomorrow. जय हिंद।